Hi friends, assalamualaikum, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही बढ़िया रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं balli. अलग अलग जगह पर इसे अलग अलग नामों से पहचाना जाता है। kharvas भी इसे कहा जाता है, balli भी कहा जाता है। आप इसे क्या कहते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। बहुत इजी तरीके से हम इसे बनाएंगे, तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आधा लीटर मैंने दूध लिया है। तो ये नॉर्मल दूध बिल्कुल भी नहीं है, इसे Chik भी कहा जाता है। ये आप लोगों को ऑर्डर देकर मंगाना होगा। आप जहाँ से दूध लेते हैं वहाँ से आपको ऑर्डर देकर मंगाना होगा, तो ये आसानी से नहीं मिलता है। और ये जो दूध होता है वो गाय या भैंस जब बच्चे को जन्म देती है, जब उनकी डिलीवरी होती है, तो फर्स्ट 3 दिन का जो दूध होता है वही दूध है। ये गाढ़ा होता है। तो आधा लीटर मैंने लिया है और यहाँ पे मैंने लिया है नॉर्मल दूध। तो यहाँ पे मैं पैकेट के दूध का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो फुल फैट मिल्क भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, तो उससे balli बहुत ही अच्छी बनेगी, उसके पीस बढ़िया निकलेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो Chik है मैंने जो आधा लीटर लिया है उसमें हम जो नॉर्मल दूध है वो मिला देंगे। मिक्स करना है। जितने क्वांटिटी में आप ये Chik लेंगे उतनी ही क्वांटिटी में आपको दूध लेना है, या आप उससे थोड़ा कम भी ले सकते हैं। तो दोनों दूध को अच्छे से हम मिक्स करेंगे। अब यहाँ पर मैंने गैस पर एक बड़ा सा टोप रखा है देखिए, और इसमें मैं ऐड करूँगी पानी। तो थोड़ा पानी मैंने ऐड कर दिया है ताकि हमें ये जो balli है वो स्टीम में पकाना है, तो उसे बॉईल होने के लिए हम छोड़ देंगे। अब ये जो दूध है हमने मिक्स कर लिया है दोनों दूध को एक साथ। उसमें हम ऐड करेंगे 1/4 cup sugar. आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो 1-2 टेबलस्पून और ऐड कर सकते हैं इसमें। और शुगर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मेल्ट करना है हमें शुगर को। तो देखिए फ्रेंड्स, शुगर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब यहाँ पे हमने जो पानी को बॉईल आने के लिए रख दिया था गैस पर, तो उसी टोप में हम उसी साइज़ का एक बर्तन रखेंगे जो कि टोप के अंदर ना जाए। तो इस तरीके से हमें रखना है। देखिए इस तरीके का जो फिट होता है वही बर्तन आपको रखना है। अब ये जो दूध है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो बड़ी सी प्लेट मैंने ली है और उसमें ऐड कर दिया है ये दूध को, क्योंकि हम इसे स्टीम में पकाने वाले हैं तो इस तरीके से स्टीम में पकाया जाता है। तो बहुत ही अच्छे से ये हर जगह से कुक होगा। अब इसमें फ्लेवर के लिए मैं ऐड करूँगी इलायची पाउडर 1 टीस्पून। तो बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा balli में। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम कवर करके छोड़ देंगे। स्टार्टिंग में 10 मिनट तक हम इसे हाई फ्लेम पर कुक करेंगे। फिर 10 मिनट बाद फ्लेम को मीडियम रखना है। फिर मीडियम फ्लेम पर हम इसे 20 से 25 मिनट तक रखेंगे तो बहुत ही बढ़िया हमारी balli बनके रेडी हो जाएगी। इस पर आप कुछ वज़न भी रख सकते हैं। देखिए इस तरीके का हम वज़न रखेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये सेट हो जाएगी, कुक हो जाएगी स्टीम में, क्योंकि जो स्टीम है वो बाहर नहीं निकलेगी। तो इस तरीके से हमें रखना है कोई वज़न को। तो मिलते हैं 20 से 25 मिनट बाद। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे 20 से 25 मिनट मेरे पूरे हो चुके हैं। तो इसे हम चेक करेंगे। तो इस तरीके से हमें चेक करना है। तो यहाँ पे हम लेंगे एक छुरी। देखिए इस तरीके से छुरी लेना है और इसमें हम इस तरीके से कट लगाएंगे। तो जो ये छुरी है बिल्कुल क्लीन निकलना चाहिए। देखिए तो अब हम इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, फिर बाद में इसे कट लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है। तो इस तरीके से हमें इसके पीस करना है। बहुत ही आसानी से इसके पीस निकलते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत ही सॉफ्ट balli बनके मेरी रेडी हो गई है। तो ये जो balli है मैंने Chik से बनाई है। अगर आपको ये अवेलेबल नहीं होता है, ये Chik अवेलेबल नहीं होता है, नहीं मिलता है मार्केट में, तो एक रेसिपी मैं जल्दी लेकर आऊँगी, उसे आप ज़रूर वॉच कर लीजिए। तो आप भी इसे घर पे बना सकते हैं, इस balli को घर पे बना सकते हैं, बिल्कुल इसी तरीके से बनेगी। उसमें कुछ हम ख़ास इंग्रेडिएंट्स डालेंगे जिससे हमारी परफेक्ट balli बनके बिना Chik की रेडी हो जाएगी। तो वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फैमिली और फ्रेंड्स में। और जो लोग चैनल पर नए आए हैं, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।